नमस्कार साथियों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में हमारा वर्मी कंपोस्ट तयार है या नहीं या आप उसे कब हर्विस्ट कर सकते हैं उसे कब निकाल सकते हैं तो ये बात की जानकारी देने के लिए आज की वीडियो बनाई गई है बहुत से ल जनरली जो लोग गलती करते हैं वो ये करते हैं कि जो खाद है वो अमारा वर्मी कंपोस्ट के वल उपर उपर से इस तरीके से चेक कर लेंगे और उपर से देखते हैं कि हाँ जो है खाद बिलकुल दानेदार दिख रहा है याने कि ये जो चाई की पत्ती होती उस तरीके से आपको देखना होगा अगर हर जगे आपको सेम टाइप का खाद मिले याने की सेम चाई की पत्ती के आकार का आपको खाद दिखाई दे तो आप समझिए कि तब हमारा जो खादे वो तयार है अब हमें इसे निकाल लेना चाहिए तो ये तरीका होता है कि आप हर जगे से यहां तक आपकी गहराई है वहां तक इसको चेक करिए और सिर्फ एक जगे से आपको चेक नहीं करना है इसे कम से कम दो या तीन जगे से आप चेक करिए अगर आपको लगता है कि कहीं एक जगे गहराई तक खाद तयार हो चुका है ल पूरा एक जिसा उसको वर्मी कंपोस्ट में कंपलीट कर देंगे उसे तयार कर देंगे तो यह तरीका होता है कि आप हर जगे से इसको उठा उठा कर देखिए और अगर आपको लगता है कि सब जगे एक साइस का दानीधार खाल बन चुका है तो फिर आप उसे हर्वेस्ट कर तो मैं बना दूँआ किस तरीके से हर्वेस्ट करते हैं कि उसमें चैलेंजिंग जॉब होता है कि जो पुराने हमारे अर्थ वाम से उसके अंदर उसको किस तरीके से निकाले या फिर उनको कैसे अलग रखें जब खात को निकाले क्योंकि यह बहुत सारे लोगों को दिक्कत अब यह जब वह खात को निकालते हैं तो इसमें अर्थ वाम से भार आ जाते हैं उसमें अर्थ वाम सा नुकसान होता है वोटाली रेट बहुत ज्यादा होती उसके अंदर क्योंकि निकालते वक्त ध्यान नहीं रखते तो अब पूरा तरीका आपको बता दूँआ कैसे नि जुड़ी भी जनकारी चाहते हैं इंटरस्ट रखते हैं हेल्दी जीवन चाहते हैं हेल्दी फूट काना चाहते. आने वाले टाइम में तो सब्सक्राइब करके